दोस्तों, धरती पर तरह तरह के जीव जंतुएं पाए जाते हैं और सभी किसी न किसी रूप से एक दूसरे पर निर्भर भी रहते हैं। जहां एक तरफ हम इंसानों को अपना पेट भरने के लिए मेहनत करना पड़ता है, वहीं जानवरों के लिए भी अपना पेट भरना उतना आसान नहीं होता। बस उनकी मेहनत हम इंसानों से थोड़ी अलग होती है। जंगल में रहने वाला प्रत्येक जानवर एक दूसरे का भोजन होता है, इसीलिए सभी जानवर को अक्सर एक दूसरे से खतरा बना रहता है। और शायद यही कारण है कि ईश्वर ने उन्हें अपने आप को बचाने के लिए तरह तरह की खूबियां दी है। कुछ जानवर अपनी विशालता के कारण अपनी रक्षा कर पाते हैं तो कुछ जहरीलेपन के कारण, कुछ अपनी नुकीली दांतों और पंजों के कारण, तो कुछ ऐसे भी जानवर हैं जो अपने फुर्तीलेपन के कारण अपनी रक्षा करने में सक्षम होते हैं। लेकिन इनकी ये खूबियाँ हम इंसानों के लिए उतनी आश्चर्यजनक नहीं होती है, क्योंकि ऐसी खूबियाँ कई सारे जानवरों में पाए जाते हैं। जैसे कि जहां सांप अपनी रक्षा अपने जहरीलेपन के कारण कर पाते हैं, वहीं बिच्छू और जेलीफिश जैसे जीव भी अपनी रक्षा अपने जहरीलेपन के कारण ही कर पाते हैं। लेकिन धरती पर एक ऐसा भी जीव मौजूद है जिसके पास अपनी रक्षा करने की खूबी औरों से बिल्कुल अलग है, या यूं कहा जाए तो वह जीव अद्वितीय है। और आज के वीडियो में हम आपको इसी जीव के बारे में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि इस तरह के वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। और हाँ दोस्तों, आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूलें। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रिक ईल की, जिसका साइंटिफिक नाम इलेक्ट्रोफोरस इलेक्ट्रिकस है। इसके नाम को सुनकर आप इसकी खूबी का अंदाज़ा तो लगा ही लिए होंगे, और जो इसकी खूबी का सटीक अंदाज़ा नहीं लगा पा रहे होंगे वो इतना तो जरूर समझ गए होंगे कि इस मछली का संबंध कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिसिटी से है। दरअसल इलेक्ट्रिक ईल ईल की नहीं बल्कि नाइफ फिश की दूर की रिश्तेदार है। इस मछली की औसत लंबाई तकरीबन 8 फीट तक हो सकती है और इसका वजन लगभग 20 केजी तक हो सकता है। इलेक्ट्रिक ईल मुख्य रूप से दक्षिण अमेरिकी नदियों और अमेज़न नदी में पाए जाते हैं। इन मछलियों की दो और प्रजातियां होती हैं, जिसमें से एक का नाम इलेक्ट्रोफोरस वैली और दूसरे का नाम इलेक्ट्रोफोरस वोल्टाई है। इलेक्ट्रिक ईल का मुख्य भोजन मीठे पानी की मछलियां, केकड़े और झींगे होते हैं। ये अपने शिकार को करंट के झटके देकर अधमरा कर देते हैं और फिर उसे पूरा ही निगल जाते हैं। इलेक्ट्रिक ईल के शरीर में करंट की उत्पत्ति उसके शरीर में मौजूद इलेक्ट्रोलाइट सेल में होता है, जिसकी बनावट किसी बैटरी के आंतरिक हिस्से की तरह होता है। आपने कई बार लोगों को ये कहते तो जरूर सुना होगा कि पानी में रहकर मगरमच्छ से बैर नहीं करते, लेकिन इस मछली के साथ इस बात का बिल्कुल उल्टा होता है। ऐसा कई बार देखा गया है कि मगरमच्छ भी इसके करंट से अधमरे हो जाते हैं। इस कारण मगरमच्छ भी इस मछली से दूर ही रहना पसंद करते हैं। दरअसल इलेक्ट्रिक ईल अपनी करंट की क्षमता को बढ़ाने या घटाने में सक्षम होता है।
आमतौर पर ये शिकार करने के लिए करंट की छोटी छोटी डोज देकर छोटे छोटे मछलियों को अपना शिकार बनाता है, लेकिन खतरा महसूस होने पर यह हाई पावर करंट छोड़ने लगते हैं, जिससे कि मगरमच्छ जैसे बड़े बड़े जीव तो क्या, हम इंसानों की भी मौत हो सकती है। जहां हमारे घरों में लगभग 200 वोल्ट तक के करंट का एक झटका भी अगर हमें लगता है तो कुछ समय के लिए हमारा दिमाग काम करना बंद कर देता है और हम बिल्कुल सुस्त बैठ जाते हैं। वहीं इलेक्ट्रिक ईल 860 वोल्ट तक के करंट के झटके देने में सक्षम होता है। तो इससे आप यह तो अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि यह करंट अगर हमें लगे तो हमारा क्या हाल होगा। यहाँ तक कि इनके बच्चे भी 100 वोल्ट तक के करंट के झटके दे सकते हैं। जहाँ एक तरफ कुछ मछलियाँ नदी के मीठे पानी में जीवित रह सकती हैं तो कुछ मछलियाँ समुद्र के खारे पानी में। वहीं दूसरी तरफ इलेक्ट्रिक ईल दोनों ही तरह के पानी में जीवित रह सकते हैं। तो दोस्तों, आपको इस अद्वितीय मछली के बारे में जानकर कैसा लगा हमें comment करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अपना कीमती वक्त देने के लिए धन्यवाद।